दोस्तों फाइनली bihar inter admission के लिए ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है शुरू हो चुकी है। इस video में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि यदि आप चाहते हैं इंटर में दाखिला करवाना तो किस प्रकार आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे, साथ ही साथ अगर आपका नंबर कम है तो किस प्रकार कॉलेज की चॉइस करनी है ताकि आपको फर्स्ट राउंड में ही किसी न किसी कॉलेज में दाखिला आपको हो जाए। उसके अलावा भी जो भी गाइडलाइन है inter admission को लेकर उन तमाम जानकारी को हम आपको डिटेल में बताएंगे ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की समस्या या किसी भी प्रकार की मिस्टेक उत्पन्न ना हो। यकीन मानिए ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा और आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि video अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि जैसे जैसे आपका जो अपडेट आएगा, जैसे आपका मेरिट लिस्ट आएगा, नामांकन कैसे करवानी है, स्कॉलरशिप ही आएगा, उन तमाम डिटेल पे हम आपको video लाते रहते हैं ताकि हर अपडेट आपको मिलती रहेगी। और टेलीग्राम चैनल से भी आप सभी छात्र छात्राएं जुड़ जाए जहां पर आने वाली सभी अपडेट आपको मिलती रहेगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं। अभी आप देख पा रहे होंगे inter admission के लिए ये आपका कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि 23 से 25 सेशन के लिए है। अब इस लिंक पर कैसे आपको आना है समझिए, आप फॉर्म को कैसे भरनी है पूरी जानकारी हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करना है, गूगल ओपन कर लेना है, टाइप करना है Online Update STM। जैसे ही इतना लिखते हैं आपके सामने फर्स्ट Website मिल जाता है Online Update S T M dot in का। सिंपली इस वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके सामने आपके सामने इस प्रकार का Website ओपन होता है। यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है bihar inter admission 2023 online apply का। सिंपली क्या करना है, इस वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने सारा जानकारी मिल जाती है। पहले समझ लीजिएगा पूरी जानकारी। देखिए अभी आपका जो डेट है ये 26 तारीख तक ही है, ये डेट आगे जाएगा तो इसको अपडेट कर दी जाएगी, आप आकर चेक कर लीजिएगा। एप्लीकेशन फीस साढ़े तीन सौ रुपये लग रहे हैं सभी कैटेगरी के लिए। मेरिट लिस्ट आने की कोई तिथि नहीं है इसलिए यहाँ पर अपडेट नहीं की गई है। और ये कुछ डॉक्यूमेंट है जिसको ज़रूर आप बनवा लीजिएगा, इनके बिना आपका नामांकन नहीं हो सकती है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अलॉटमेंट लेटर आने के बाद कॉलेज में जब नामांकन होगा उस समय ज़रूरत पड़ने ही वाली है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा जिसमें direct link to online apply का मिलता है, जिसके सामने सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है तो आपके सामने इस प्रकार का रजिस्ट्रेशन पेज खुलता है। लेकिन इसके लिए अगर आपको गाइडलाइन समझनी है तो इसके लिए क्या करना है, नीचे ऑफिशियल Website का लिंक मिलता है जिस पर आप क्लिक करेंगे और नीचे देखेंगे common application form admission in intermediate school, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो गाइडलाइन पहले हम बता देते हैं। देखिए इसके लिए गाइडलाइन ये है कि जो कैंडिडेट ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं उनको कम से कम जो है 10 कॉलेज चुनना जरूरी है और अधिकतम 20 कॉलेज आप चुन सकते हैं। उसके अलावा जो कैंडिडेट इसमें आवेदन के लिए फॉर्म भरेंगे उनको एक चालू मोबाइल नंबर देनी होगी और जो नंबर देंगे उस पर ओटीपी जाएगा, इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ आपको बता दें आपको साढ़े तीन सौ रुपये की पेमेंट करनी है। इतने सारे ऑप्शन हैं इनमें से पेमेंट करने का। उसके बाद फॉर्म भरने से पहले एक बार प्रीव्यू करना है तभी पेमेंट करना है। पेमेंट कर देने के बाद फॉर्म में सुधार नहीं हो सकती है, इसका भी ध्यान रखिएगा। नीचे यहाँ पर आपको टिक करना है, एक ऑप्शन मिलता है click here to fill application form, जिस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये फॉर्म खुलता है। यहाँ पर बताया गया कि देखिए जो भी डिटेल आप भरेंगे आप अपने जो एडमिट कार्ड है जो कि दसवीं का है उसमें पूरी जानकारी मेंशन होती है, उसको सामने रखें और उस बेस पर ही फॉर्म को भरें। सबसे पहले देखिए परीक्षा बोर्ड का नाम पूछा जाता है, तो आपने जिस बोर्ड से मैट्रिक पास आउट किया होगा आप उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, जो भी आपका मैट्रिक उत्तीर्ण ईयर होगा उस ईयर को आपको सेलेक्ट करना है। साथ ही साथ एग्जाम टाइप आपको बताना है। यहाँ पर दो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है एनुअल का। एनुअल का मतलब है कि अगर आपने एक बार में ही पास किया है तो एनुअल चुनना है, अगर आपने फेल कर गया दोबारा से कंपार्टमेंट के थ्रू पास किया तो कंपार्टमेंट चुनना है। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपका जो रोल कोड होगा रोल कोड डालेंगे, रोल नंबर आपको फिल करना है। यहाँ पर आपका नाम, आपका पिताजी का नाम और साथ ही साथ आपका जो भी माताजी का नाम है वो आ जाएगा। यहाँ पर एक डिटेल आपसे मांगी जाती है स्टूडेंट यूनिक आईडी नंबर, ये कहाँ मिलेगा तो आपके टेंथ के जो एडमिट कार्ड होंगे एडमिट कार्ड के ऊपर वाले हिस्से में ही आपको मिल जाएगा B S C B unique ID, जिसको आपको यहाँ पर फिल कर देना है। आप चाहे तो इसको छोड़ भी सकते हैं लेकिन आप फिल कर दीजिएगा। फिर इसके लिए डेट ऑफ बर्थ चुनना है। डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर यहाँ पर मिलता है। सबसे पहले ईयर वाला पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ईयर को इधर भी ला सकते हैं, जो भी आपका ईयर होगा चुनेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर आपका जो मंथ होगा उसको चुनना है और जो आपका डेट होगा उसको सेलेक्ट करेंगे। फिर आपको एक फ़ोटो अपलोड करना है जो कि जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी फॉर्मेट में होगा, जिस पर आपको क्लिक करना है और फोटो को अपलोड कर देना है। अब यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका आ जाएगा कि कितना नंबर आपको मिला है वो देखने को मिलेगा। अगर नहीं आता, अन्य बोर्ड के कैंडिडेट होंगे तो कुल कितने नंबर का एग्जाम दसवीं में हुआ था वो डिटेल डालेंगे और कितना नंबर आपको मिला है वो डिटेल आपको यहाँ पर डालनी है। साथ ही साथ आपका जो भी विद्यालय का नाम होगा, विद्यालय का नाम आपका यहाँ पर देखने को मिलता है। आपको सिंपली इसको कुछ करना नहीं है। यहाँ पर आपका जो विद्यालय का एड्रेस होगा उस एड्रेस को आपको इस यहाँ पर मेंशन करना है। साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे जिस भी जिले के विद्यालय से आपने दसवीं कक्षा पास आउट किया होगा उस जिला को आपको सेलेक्ट करना है और साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे आपने विद्यालय जो ज्वाइन किया था वो साल आपको डालना है। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे कि सर यहाँ पर हम क्या डालें। तो देखिए यहाँ पर दसवीं कक्षा में आपका जो रजिस्ट्रेशन हुआ होगा वही मान्य होता है। तो अगर 2023 में आपने पास किया है तो आपका रजिस्ट्रेशन 22 में हुआ होगा तो यहाँ से 22 चुनेंगे। ये आपके एडमिट कार्ड पर मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर के लास्ट में आपको पता चलेगा कि ईयर कौन सा है, उसको आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। फिर देखेंगे, बोला जाता है कि आपने विद्यालय कब छोड़ा है, तो विद्यालय आप इस वर्ष पास किए तो इस वर्ष ही छोड़े होंगे, 2023 से ही चुनेंगे। अगर आप जो है 10वीं कक्षा कस्तूरबा गांधी विद्यालय से पास आउट किए हैं तो एस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे आपका जो जेंडर होगा पूछा जाता है, लड़का है तो मेल सेलेक्ट करें, लड़की है तो फीमेल सेलेक्ट करना है। साथ ही साथ आपकी जो मातृभाषा है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, हिंदी, इंग्लिश, आपकी उर्दू जो भी होगा आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है और साथ ही साथ आप धर्म बताएंगे कौन से धर्म से आप बिलोंग करते हैं। ब्लड ग्रुप है पता तो डाले, अन्यथा इसको छोड़ देंगे। और आपको एड्रेस फिल करनी है। एड्रेस कैसे फिल करना है, तो सबसे पहले आप अपना राज्य चुनना है, साथ ही साथ आपका जो जिला होगा यहाँ से क्या करेंगे, जिला का लिस्ट मिलता है, आप अपने अनुसार जिला चुनेंगे और उस जिला के अनुसार आपका जो भी ब्लॉक होगा उसको चुनना है। अब यहाँ पर देखिए आपको बोला जाता है कि अपना मकान संख्या, सड़क का नाम, गाँव का नाम, पोस्ट ऑफिस और थाना, ये सब डालना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान ये देना है कि आपका जो विलेज होगा इस प्रकार क्या करना है, विलेज लिखना है और विलेज का स्पेलिंग डाल दीजिएगा। फिर पोस्ट ऑफिस पीओ करके पोस्ट ऑफिस डालना है, कॉमा लगाना है, पीएस करके पुलिस स्टेशन डाल देना है, पिन कोड डालना है, मोबाइल नंबर जो अभी आपके पास अवेलेबल होगा वही नंबर डालेंगे, ईमेल आईडी डालना है। साथ ही साथ आपके पास आधार कार्ड है तो आधार नंबर इस बॉक्स में फिल करना, नहीं है तो इस डिटेल को आप छोड़ सकते हैं। और जिनके पास आधार कार्ड नहीं होगा भाई मेरे यहाँ पर टिक करेंगे, जो कैंडिडेट आधार कार्ड डालेंगे उनको टिक करना जरूरी नहीं है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपका जो भी कैटेगरी होगा कैटेगरी को आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। साथ ही साथ अगर आप दिव्यांग है तो उसकी जानकारी देंगे, एस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे, ई डब्ल्यू एस से है तो एस नो में आपको बतानी है। नीचे आएंगे, यहाँ पर देखिए आपको बोला जाता है कि आप जो कॉलेज चुनना चाहते हैं, जो स्ट्रीम रखना चाहते हैं उसकी जानकारी फिल करनी है। अब देखिए कॉलेज चुनने से पहले आपको कटअप देख लेना है कि किस कॉलेज का क्या कटअप जाता है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए प्रथम लिस्ट के लिए कटअप है, सेकेंड लिस्ट के लिए और थर्ड लिस्ट के लिए है। आप चाहते हैं प्रथम लिस्ट में ही आपका नाम है, अगर आपका number second division third division है, एक बार आपको देख लेना जिस जिला में आप नामांकन ले रहे हैं उस जिला को सेलेक्ट कर कर सर्च कर लीजिएगा और आपके सामने कॉलेज का नाम आ जाएगा। उस कॉलेज का देख लीजिएगा कि आपके कैटेगरी में कटअप क्या गया था। अगर मान लीजिए प्रथम लिस्ट में आपको नाम उसी में लेना है लेकिन उतना नंबर नहीं है, उससे बहुत कम है। अगर मान लीजिए किसी का 50% आपके कैटेगरी में कटअप है और आपका नंबर भी जो है 50% या 45% भी है, तभी आप इस कॉलेज को चुनें। ये नहीं कि आपका नंबर 35% है इस कॉलेज को चुनेंगे तो आपका प्रथम लिस्ट में भी नाम नहीं आएगा, हो सकता है सेकंड में भी नहीं आएगा, थर्ड में भी नहीं आएगा, स्पोर्ट में चला जाएगा। तो इस प्रकार आकर एक बार देख लीजिए कि आपके कैटेगरी वाइज क्या कटअप गया हुआ है।
अब आपको जिस भी ज़िला में एडमिशन लेना है सिंपली आप उस ज़िला का चयन यहाँ से करेंगे। साथ ही साथ उस ज़िला का चयन करने के बाद आपके सामने उस ज़िला में जितने भी कॉलेज चलाए जा रहे होते हैं उन सभी कॉलेज का यहाँ पर आपको नाम मिलता है। उस कॉलेज को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ से जो भी स्ट्रीम रखना चाहते हैं, साइंस, कॉमर्स, आर्ट, ये कॉलेज के ऊपर डिपेंड करेगा। कॉलेज जब चुनेंगे तो साइंस, कॉमर्स, आर्ट का आपको ऑप्शन मिलेगा। अगर साइंस कॉमर्स ही कराया जाएगा तो आर्ट नहीं मिलेगा, कॉमर्स नहीं कराता होगा तो ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर बोला जाता है कि क्या आप अन्य कॉलेज का विकल्प भरना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको इस वाले विकल्प पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऐड सेकेंड कॉलेज का ऑप्शन मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से जो जिला आपको चुनना है उसको चुनेंगे, फिर जो कॉलेज आपको देना है उस कॉलेज को यहाँ से चुनेंगे, फिर इसी प्रकार थर्ड कॉलेज चुनना है। तो यहाँ पर कम से कम हमने आपको बताया कि दस कॉलेज आपको देना ही है और अधिकतम बीस कॉलेज आपको चुन लेना है। दस कॉलेज चुनने के बाद यहाँ पर आपको नो वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है और नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको दोनों पर टिक करना है और एक ऑप्शन मिलता है आवेदन शुल्क साढ़े तीन सौ रुपया जमा करें, पेमेंट करना है, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने आपका जो प्रीव्यू सेक्शन है ये खुलता है। इसमें आप सभी जानकारी को एक बार ज़रूर मिलान करें, जो डिटेल आपने फिल किया है सारा डिटेल सही है तो यहाँ पर आपको कंफर्म करना, कोई डिटेल गलत है तो अभी बैक टू मॉडिफाई पर क्लिक करके डिटेल को अपडेट कर सकते हैं। मेरा सारा डिटेल सही है, कंफर्म वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कंफर्म करना, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब आपको पेमेंट करना होगा। देखेंगे पेमेंट करने के लिए आपके सामने ऑप्शन आता है। यहाँ पर पेमेंट करने से पहले जो नंबर आपने दिया है उस पर ओटीपी गया होगा, ओटीपी को फिल करेंगे और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। कभी-कभी ओटीपी नहीं आता तो नीचे में ओटीपी भी आप बनवा सकते हैं, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इस प्रकार कंग्रेचुलेसन का ऑप्शन आएगा और साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे आपका पंजीकरण रेफरेंस नंबर आ जाएगा। यहाँ पर अगर वसुधा केंद्र से फॉर्म भरते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन चुनना है, अगर आप नॉर्मल भरते हैं तो सब पैसा को सेलेक्ट कर कर प्रोसीड वाले विकल्प पर क्लिक करना, पेमेंट गेटवे पे आपको रिडायरेक्ट करेगा। और यहाँ पर देखेंगे पेमेंट करने का कई सारे ऑप्शन है, debit card, credit card, net banking, आप जो भी माध्यम चुनना चाहते हैं उस माध्यम को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है और अपना कार्ड का सभी डिटेल, कार्ड किनके नाम से, एक्सपायरी, मंथ, ईयर डालना है, सीवीवी नंबर डालना है और पे नाउ पर क्लिक करना है। सफलतापूर्वक होने के बाद यहाँ से आप इसका जो प्रिंट है यहीं से डाउनलोड आप कर सकते हैं। भविष्य में अगर आपको दोबारा लॉगिन करना है, दोबारा प्रिंट लेना है तो लॉगिन वाले विकल्प पर आप क्लिक करेंगे और आपको जो रेफरेंस नंबर मिला होगा मोबाइल नंबर पर चला जाता है, वो रेफरेंस नंबर डालकर अपना पासवर्ड डालकर डायरेक्ट आप यहाँ से जो है लॉगिन करेंगे। इस पर क्लिक करके आप यहाँ से लॉगिन हो जाएंगे।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया कि इंटर में दाखिला के लिए आपको किस प्रकार ऑनलाइन आवेदन करना है, साथ ही साथ कैसे कॉलेज चुनना है, वो कंप्लीट प्रोसेस हमने आपको बताया। अगर आपको कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं ताकि मैं आपका जो भी जवाब हो उसे मैं दे पाऊँ। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आप चाहते हैं मोबाइल से आवेदन करना तो video आपको बगल में मिल रहा होगा, जाकर आप देख लीजिएगा, मोबाइल से भी हमने बताया है। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।